मराठी भाषा भारत के Maharashtra प्रांत की इकलौती आधिकारिक भाषा है। Maharashtra के बहुसंख्यक लोग मराठी बोलते हैं। भाषाई परिवार के स्तर पर यह एक आर्य भाषा है। मराठी भारत की प्रमुख राजभाषाओं में से एक है। यह Maharashtra और Goa की राजभाषा है तथा पश्चिम भारत की सह राजभाषा है। मातृभाषियों की संख्या के आधार पर मराठी विश्व में दसवें और भारत में तीसरे स्थान पर है। इसे बोलने वालों की कुल संख्या लगभग दस करोड़ है। यह भाषा तेईस सौ सालों से अस्तित्व में और इसका मूल प्राकृत से है। मराठी भाषा भारत के अधिक अतिरिक्त मॉरिशस और इजराइल में भी मराठी मूल के लोगों द्वारा बोली जाती है। इनके अतिरिक्त अन्य देश भी हैं जहाँ मराठी मूल के लोग निवास करते हैं और वे इस भाषा का उपयोग करते हैं, जिसमें प्रमुख है अमेरिका, संयुक्त अरब अमीरात, दक्षिण अफ्रीका, सिंगापुर, जर्मनी, संयुक्त राजशाही यानी कि ब्रिटेन, ऑस्ट्रेलिया, वेस्ट इंडीज और न्यूजीलैंड। भारत में मराठी मुख्यतः Maharashtra में बोली जाती है और इसके अतिरिक्त यह Goa, कर्नाटक, गुजरात, आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश, तमिलनाडु और छत्तीसगढ़ के कुछ हिस्सों में लोगों द्वारा बोली जाती है। केंद्र शासित प्रदेशों में यह दमन और दीव और दादर और नगर हवेली में बोली जाती है, जिनमें Maharashtra और Goa की यह राजभाषा भी है। मराठी भारत की 22 अनुसूचित भाषाओं में से एक है। 2019 में तिरासी दशमलव एक मिलियन मराठी बोलने वालों के साथ मराठी दुनिया में सबसे अधिक बोली जाने वाली भाषाओं की सूची में दसवें स्थान पर है। भारत में मराठी बोलने वालों की संख्या हिंदी और Bengali के बाद तीसरी है। मराठी भाषा में सभी आधुनिक भारतीय भाषाओं के कुछ प्राचीन साहित्य शामिल है, जो लगभग 600 वर्षों से है। मराठी की मुख्य बोली मानक मराठी ही है और इसे बोली भाषा भी कहा जाता है। तो दोस्तों, ये थी आज की वीडियो, हमने मराठी भाषा के बारे में बात की। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों, वीडियो पसंद आई तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं दोस्तों एक नई वीडियो में बड़े इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।